Hello everyone, welcome to Dhanuka Agri Academy. So आज की वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि है insect and pest of cotton. जो हमारा कॉटन का फील्ड होता है, जो कॉटन होता है, उसमें सबसे ज़्यादा डैमेज अगर होता है तो वो इंसेक्ट और पेस्ट के अटैक की वजह से होता है। सो, ये पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे काफ़ी क्वेश्चंस भी आते हैं हमारे। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले हम कॉटन की मेजर पेस्ट के बारे में स्टडी करेंगे। तो मेजर पेस्ट में आता है cotton bollworms. बोल वॉर्म्स ने काफ़ी ज़्यादा डैमेज पहुंचाया है हमारे कॉटन के फील्ड में, उसी वजह से बीटी कॉटन भी बना था, उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं cotton bollworm. तो ये तीन टाइप के होते हैं, spotted bollworm, American bollworm and cotton pink bollworm. So इनके बारे में हम थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहला है हमारा बोलवॉर्म में स्पॉटेड बोलवॉर्म। इसका साइंटिफिक नेम है A R S vitella and A R S insulana. इसकी फैमिली है नॉक्टूरी, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। जितने भी बोलवॉर्म्स होते हैं वो सारे लेपिडोप्टेरा में ही आते हैं। इनका डिस्ट्रीब्यूशन एंड स्टेटस देखते हैं। ये कॉस्मोपॉलिटन इंसेक्ट है, मींस ये वर्ल्ड वाइड पूरे वर्ल्ड में पाया जाता है। इनका होस्ट रेंज है कॉटन, भिंडी मतलब वही okra, hollyhock, hibiscus cannabinus, Abutilon indicum. ये जो एब्यूटिलॉन इंडिकम है ये भी मालवेसी फैमिली का एक मेडिसिनल प्लांट है। तो इस पे आप ये नोटिस कर सकते हैं कि जितने भी होस्ट रेंज होते हैं बोलवॉर्म्स की वो मालवेसी फैमिली में ही होती है। ये सारे जितने हैं होस्ट वो सारे मालवेसी फैमिली के ही हैं। इनका आइडेंटिफिकेशन देखते हैं। सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन देखेंगे ए आर एस विटेला का। इसका जो लार्वा होता है वो ब्राउनिश कलर का होता है, जिसपे डोर्सल मीन्स ऊपर वाले हिस्से पे वाइट कलर की धार होती है, मीन्स स्ट्रीक्स होती है वाइट कलर की धारियां होती है। और जो नीचे होता है वेंट्रल सरफेस वो पेल येलो कलर का होता है, जिसमें कोई भी फिंगर शेप प्रोसेसेस मीन्स कोई भी सेगमेंटेशन देखने को नहीं मिलता। इसका जो एडल्ट होता है वो स्मॉल बफ कलर का होता है। Buff means pale yellow, light yellow type के कलर का होता है। और उनकी जो फोर विंग्स होती हैं वो पी ग्रीन कलर की होती हैं और वेज या बोट शेप का होता है। और एक वाइट टाइप का ऐसा बैंड जो होता है वो मार्जिन के साथ पैरेलल में रन करता है। अब देखते हैं आइडेंटिफिकेशन ए आर एस इंसुलाना का। इसका जो लार्वा होता है वो ब्राउन कलर का होता है, जिसके डोर्सल साइड पे वाइट मीडियन लंबी लंबी धारियां देखने को, स्ट्रीक्स देखने को मिलती हैं। और इसका जो लास्ट का दो थोरेसिक सेगमेंट्स होता है और जितने भी एब्डोमिनल सेगमेंट होते हैं उसमें दो दो पेयर मिलते हैं फ्लैशी ट्यूबरकल्स की, means finger shaped processes, linings होती है फिंगर शेप्ड। और इसका जो प्यूपा होता है वो ब्राउन कलर का होता है, बोट शेप होता है। और adult again small buff colour होता है, मींस पेल येलो कलर का होता है। और जो फोर विंग्स होते हैं वो सिल्वरी ग्रीन कलर के होते हैं।
अब इनके सिम्टम ऑफ डैमेज पढ़ लेते हैं। सबसे फर्स्ट सिम्टम है जितने भी टर्मिनल शूट्स होंगे, मींस जो साइड साइड के टॉप टॉप की शूट्स होंगे वो फ्लावरिंग से पहले ही, जो प्री फ्लावरिंग स्टेज होगी उसमें ही वो सूख के मुरझा जाएंगे, ड्राइंग एंड ड्रूपिंग स्टेज बोलते हैं इसे। और जितने भी फ्रूटिंग बॉडीज होंगे, यंग बॉल्स होंगे, वो शेड ऑफ हो जाएंगे, झड़ जाएंगे। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम है फ्लेयर स्क्वायर सिम्टम। ये कुछ इस तरीके से दिखता है, जो बोल में जब अटैक करते हैं तो बोल पूरा ऐसा ड्राई हो जाता है और ऐसा स्क्वायर सा शेप बना लेता है, जिसको बोलते हैं फ्लेयर स्क्वायर सिम्टम। ये इसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, इसलिए याद रखना बहुत जरूरी है। और अगर इसके बोल में अटैक होता है तो जितना भी अंदर का लिंट होता है वो लार्वा जो होता है वो फीड करके स्पॉइल कर देता है। और जितने भी इन्फेक्टेड बोल होते हैं वो मैच्योरिटी से पहले ही ओपन हो आते हैं, जिसकी वजह से जो लिंट होता है वो बहुत ज़्यादा पुअर कंडीशन में प्रोड्यूस होता है। अब इनका मैनेजमेंट देखते हैं। इसका ETL है टेन परसेंट इन्फेस्टेड शूट्स, स्क्वायर्स और बोल्स। मीन्स जब हमारे शूट्स, स्क्वायर्स या बोल्स दस परसेंट इन्फेस्टेड हो जाएंगे, मीन्स अटैक कर लेगा इस पे बोलवॉर्म, तब हमें इसे मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम इसे मैनेज इस टाइम पे नहीं करते हैं तो हमें आगे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है हमारे फील्ड में, जिसके कारण से प्रोडक्शन भी कम हो सकती है। तो कैसे हम मैनेज कर सकते हैं इसे? स्प्रे करके इंसेक्टिसाइड्स को, जैसे कि इंडोक्साकार्ब और ट्राइएजोफॉस, और इसका बायोलॉजिकल कंट्रोल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको कैसे हम मैनेज कर सकते हैं बायोलॉजिकली कंट्रोल करके? बैसिलस थ्योरेंजिनेसिस, ये एक बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन है। ये एक बैक्टीरिया है जो कि इंसेक्ट जब फीड करता है तो उसके गट को डैमेज कर देता है। तो बोलवॉर्म के जो गट को ये डैमेज कर देगा और एट लास्ट ये किल कर देगा। तो ये जो है ये बहुत इफेक्टिव रहा है हमारे कॉटन के प्रोडक्शन में, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। नेक्स्ट हम देखते हैं बोलवॉर्म में अमेरिकन बोलवॉर्म। इसका साइंटिफिक नेम है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, फैमिली है नॉक्टुडी, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन है कॉस्मोपॉलिटन, मींस ये पूरे वर्ल्ड वाइड में मौजूद होता है। इसका होस्ट है सोरघम, लबलब, soybean, peas, sunflower, safflower, chillies, groundnut, tobacco, भिंडी, मेज, टोमेटो। अब इनका बायोनॉमिक्स देखते हैं। बायोनॉमिक्स मींस आइडेंटिफिकेशन कैरेक्टरिस्टिक्स। तो एडल्ट जो होता है इसका ब्राउन कलर का होता है, जिसके पास वी शेप जो होता है स्पेक होता है। फोर विंग में ये देख सकते हैं आप वी शेप्ड स्पेक। और जो होता है इनका हाइंड विंग वो डल ब्लैक बॉर्डर होती है उस पर। और जो ये एग ले करते हैं वो सिंगली सिंगल सिंगल फॉर्म में ले करते हैं, जो कि सात दिन तक रहता है। सात दिन बाद हैच होने के बाद ये लार्वा में चेंज हो जाता है। इसका लार्वा जो होता है लगभग दो इंच लॉन्ग होता है और ऐसा ब्राउन कलर का होता है। इस पे वाइट और ग्रे भी बोल सकते हैं, ग्रे और ब्लैक लाइनिंग्स होती हैं, बैंड्स होते हैं।
ये चौदह दिन तक फोर्टीन डेज तक लार्वा के फॉर्म में होता है, देन ये आफ्टर फोर्टीन डेज प्यूपा में बदल जाता है। प्यूपेशन इसका सॉइल में होता है, देन आफ्टर टेन डेज ये अगेन एडल्ट में चेंज हो जाता है। इनका डैमेजिंग सिम्टम्स देखते हैं। इनके जो कैटरपिलर्स होते हैं वो लीव्स को, स्क्वायर्स को, फ्लावर्स को और स्मॉल बोल्स को अटैक करते हैं और फीड करते हैं, खाते हैं। और जब स्क्वायर्स, फ्लावर्स या बोल्स में अटैक होता है तो ये उसका इंटरनल कंटेंट मीन्स अंदर का जितना भी लिंट होता है सबको खा जाते हैं कम्प्लीटली और पूरे तरीके से डैमेज कर देते हैं। और जितने भी डैमेज स्क्वायर होते हैं, बोल्स होते हैं, वो मुरझा के झड़ जाते हैं और इसके कारण से जो कॉटन में बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। इनका मैनेजमेंट देखते हैं। इसका ETL है वन एग या फिर one larva per plant. Monitoring कर सकते हैं। कैसे करेंगे पेस्ट मॉनिटरिंग? ये आइदर हम फार्म, विलेज या स्टेट लेवल पे कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? लाइट ट्रैप्स को यूज करके, फेरोमोन ट्रैप्स को यूज करके मेल मोथ के लिए, और बहुत सारे सर्वेज हम ले सकते हैं प्लॉट के ताकि हम इसको मॉनिटर कर सकें। और इनकी कल्चरल प्रैक्टिसेस देख लेते हैं। हमें क्या क्या अवॉइड करना चाहिए। हमें हमेशा ड्यूरिंग विंटर, समर हमेशा हमको कॉटन नहीं लगाना चाहिए। रेटूनिंग को भी अवॉइड करना चाहिए, मोनोक्रॉपिंग अवॉइड करना चाहिए। साथ में हमें green gram, black gram, soybean, castor sorghum ये सब भी लगा देना चाहिए। और जितने भी क्रॉप रेसिड्यूज होते हैं उनको रिमूव करके डिस्ट्रॉय करना बहुत ज़रूरी होता है। और साथ में हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हम नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर का कंट्रोल्ड वे में यूज़ करें, क्योंकि अगर हम ज़्यादा नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर का यूज़ करेंगे तो जो मोथ होगा वो ज़्यादा जल्दी मल्टीप्लाई होगा, उसको फेवरेबल कंडीशन मिल जाएगी मल्टीप्लिकेशन की। इसका बायोलॉजिकल कंट्रोल देखते हैं। हम न्यूक्लियर पॉलीहेड्रोवायरस यूज़ कर सकते हैं और हमारा बीटी कॉटन तो है ही कॉटन के बोलवॉर्म्स को रोकने के लिए। देन केमिकल कंट्रोल कैसे कर सकते हैं? हमें जहाँ तक कॉटन में केमिकल कंट्रोल को डिस्करेज करना चाहिए। हमें इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड ये सबको यूज़ नहीं करना चाहिए, खासकर सिंथेटिक पैराथ्रॉइड्स को यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये कॉटन के क्वालिटी को भी डैमेज करते हैं। और हमें ऐसे इंसेक्टिसाइड को यूज़ करना चाहिए जो इनके नेचुरल एनिमीज को डैमेज नहीं पहुंचाएंगे, क्योंकि अगर हम ऐसे इंसेक्टिसाइड यूज करेंगे जो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होंगे, बहुत ज़्यादा केमिकल इनका स्ट्रांग होगा, तो वो क्या करेगा, बाकी जो इनके नेचुरल एनिमीज हैं, जो मतलब इनका बायोलॉजिकल कंट्रोल के मेथड्स हैं, वो उनको भी डैमेज कर देगा, जो कि हमारे लिए फिर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो इसलिए हमें ऐसे इंसेक्टिसाइड यूज करने हैं जो कि कम डैमेज करें और उनको करेक्ट डोजेज में देंगे हम, जैसे कि है हमारा फोसेलॉन। इनको हम यूज कर सकते हैं कॉटन में क्योंकि ये कम डैमेज करता है, इसका केमिकल ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता। इसको हम अगर करेक्ट डोसेज में देंगे तो फिर ये हमें बेनिफिट देगा।
अब हमारा नेक्स्ट बोलवॉर्म है कॉटन पिंक बोलवॉर्म। इसका साइंटिफिक नेम है पेक्टिनोफेरा गॉसिपियाला। इसकी फैमिली है जेलिचिडी, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, ये India, Pakistan, Africa, Australia, Asia and major का मेजर पेस्ट है। जो होस्ट रेंज है अगेन जितने भी मालवेसी के वे हैं, भिंडी, कॉटन, हॉलीहॉकी तीनों तो आते ही हैं। इनका आइडेंटिफिकेशन देखते हैं। इसका जो लार्वा होता है वो अलग अलग कलर का, इनमें वेरिएशन दिखता है। जो यंग लार्वा होता है वो व्हाइट कलर का होता है और जो लेट इंस्टार स्टेज होती है लार्वा की वो धीरे धीरे डार्क हो जाती है और ये आगे जाके ग्रीन और पेल पिंक कलर का भी हो जाता है। इसका जो लार्वा होता है उस पर हम लोग को डार्क लाइट अल्टरनेट बैंड्स देखने को मिलती है। इसका जो एडल्ट होता है वो छोटा सा मोथ होता है जिसका फोर विंग्स ब्राउन कलर का या फिर डल येलो कलर का होता है, उस पर ऑलिव ग्रे डार्क स्पॉट्स होते हैं। और इनका जो हाइंड विंग होता है वो उनकी मार्जिन जो होती है वो डीपली फ्रिंज्ड होती है। उनका साइकिल देख लेते हैं। पहले एडल्ट मोथ जो होता है वो दस दिन के अंदर सारे एग्स लेकर देता है। देन जो एग होते हैं वो तीन चार दिन में हैच हो जाते हैं। देन लार्वा स्टेज आ जाती है। Larval stage approximately twelve to fifteen days तक चलती है। देन वो प्यूपा में बदल जाता है। प्यूपा में सेवन टू एट डेज तक रहता है। देन वो अगेन एडल्ट में फॉर्म हो जाता है। अब इनका सिम्टम्स देखते हैं। जैसे कि हमने स्पॉटेड बोलवॉर्म का इंपॉर्टेंट सिम्टम पढ़ा था, क्या था वो? फ्लेयर्ड स्क्वायर सिम्टम। और इसका क्या है? पिंक बोलवॉर्म का रोसेटेड फ्लावर सिम्टम। इससे आप याद कर सकते हैं रोज कौन से कलर का होता है? पिंक कलर का होता है। तो मींस पिंक बोलवॉर्म का कैसा कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलेगा? रोसेटेड फ्लावर कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है इसका। अब क्या होता है इसका जो बोल, ये क्या करता है, जो बोल्स होते हैं उसमें होल्स कर देता है और इसका एक्सक्रीटा भी देखने को मिलता है हमें उस पर। और जब बोल ओपन होते हैं तो हमें जो इसका सीड होता है वो भी डैमेज्ड फॉर्म में दिखता है। इसका दूसरा इंपॉर्टेंट सिम्टम है डबल सीड सिम्टम। अब ये क्या करता है, जितने भी एडजेसेंट सीड्स होते हैं, आजू बाजू वाले जो सीड्स होते हैं उन पे एक साथ ये होल कर देता है, जिसके कारण से ये दो सीड एक हो जाते हैं, मीन्स जुड़ जाते हैं। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डबल सीड सिम्टम बोलते हैं। और जितने भी अटैक बर्ड्स होते हैं, इमेच्योर बॉल्स होते हैं, वो शेड ऑफ हो जाते हैं, मुरझा के झड़ जाते हैं। अब इनका मैनेजमेंट देखते हैं। हम इसके मैनेजमेंट के लिए फेरोमोन ट्रैप का यूज कर सकते हैं ताकि हम एडल्ट मोथ की एक्टिविटी को मॉनिटर कर सकें। हम क्या कर सकते हैं, जितने भी शेड है, जो फ्रूट जितने भी झड़ गए हैं फ्रूटिंग पार्ट्स, उनको कलेक्ट करके डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। पिंक बोलवॉर्म के लार्वा को हम रोस्टेड फ्लावर से उठा के क्रश कर सकते हैं। साइपरमेथ्रिन का केमिकल स्प्रे कर सकते हैं। हम बायोलॉजिकल कंट्रोल में लार्वल पैरासिटॉइड ब्रेकॉन ग्रीनी का भी यूज कर सकते हैं।
और कल्चरल मेथड में देखा जाए तो हम पल्सेस जैसे कि cowpea, green gram, black gram, soybean, ये सब के साथ इंटरक्रॉपिंग करा सकते हैं। और हम कुछ कुछ रेजिस्टेंट कल्टीवर्स भी ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि G twenty seven, L D one thirty five, Lohit, M C U seven, Sujata, Digvijay, और भी आप देख सकते हैं इस पे। अब हमारा नेक्स्ट है, बोलवर्म्स खत्म हो गए। अब नेक्स्ट हमारा मेजर पेस्ट है कॉटन एफिड्स। जो कॉटन एफिड्स होता है उसका साइंटिफिक नेम होता है एफिस गॉसिपाई। इसकी फैमिली होती है एफिडीडी और ऑर्डर होता है हेमिप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो इंडिया में ही मिलता है मोस्टली, और ये कभी-कभी ओकेजनली फॉर्म में सीरियस भी हो जाता है। होस्ट प्लांट जो होता है ये कॉटन, भिंडी, ब्रिंजल, चिली, गुआवा। आइडेंटिफिकेशन देखते हैं इनका। जो इनका निम्फ होता है वो येलोइश और ग्रीनिश कलर का होता है, जो कि लीफ के सरफेसेस पे देखने को मिलता है। इसका जो एडल्ट होता है वो ग्रीनिश ब्राउन कलर का होता है, सॉफ्ट बॉडी, बहुत ज्यादा सॉफ्ट बॉडी होती है इनकी, और जो इंसेक्ट होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, स्मॉल होते हैं, और कभी-कभी इनके एडल्ट में विंग्ड फॉर्म भी दिखता है। अब इनके सिम्टम ऑफ डैमेज देखते हैं। ये कहाँ कहाँ पे अटैक करते हैं। टेंडर शूट्स मीन्स जो यंग नरम नरम जो शूट होता है ना, जो अच्छे से हार्ड नहीं होता, उस पे ये डैमेज करते हैं, और साथ में लीव्स के निचले वाले वेंट्रल सरफेस पे, अंडर सरफेस ऑफ लीव्स में अटैक करते हैं, देख सकते हैं अपन यहाँ पे। और फिर ये क्या करते हैं, लीव्स को जब अटैक करते हैं तो लीव्स क्या हो जाते हैं, कर्लिंग और क्रिंकलिंग सिम्टम, मीन्स लीव्स मुरझा जाते हैं और फोल्ड कर्ल हो जाते हैं साइड साइड से। और ये क्या करते हैं, ग्रोथ को रोक देते हैं, स्टंटेड ग्रोथ कर देते हैं, और जब ज़्यादा सीवियरली अटैक करते हैं तो इनमें blighted appearance means yellow discolouration type के लेजन्स देखने को मिलते हैं। और ये क्या करते हैं, ब्लैक सूटी मोल्ड भी बना देते हैं, और कुछ कुछ हनी ड्यू भी देखने को मिलता है हमें डार्क अपीयरेंस का, जिसके कारण जो प्लांट होता है पूरा डार्क ऐसा दिखने लग जाता है। इनको मैनेज कैसे कर सकते हैं, हमें इसको मैनेज करने के लिए अर्ली सीजन में ही मॉनिटर कर लेना चाहिए, ताकि निम्फ और एडल्ट हम पहले ही मॉनिटर करके अलग कर देंगे। देन हम नेचुरल एनिमीज को कंजर्व कर सकते हैं, जैसे कि कॉक्सिनेला, सेप्टम पंक्टाटा, एफेलिनस मैली, और इस पे इंसेक्टिसाइड स्प्रे कर सकते हैं। इंसेक्टिसाइड में क्या क्या स्प्रे कर सकते हैं, एसिटामिप्रिड और फ्लोवेलिनेट। अब हमारा नेक्स्ट पेस्ट है कॉटन वाइट फ्लाई। इसका साइंटिफिक नेम है Bemisia tabaci, Aleurididae family, order Hemiptera. ये पेल येलो बॉडीड इंसेक्ट होता है, जिसका वाइट वैक्सी पाउडर जैसा दिखता है ये हल्का ऐसा, और इनके पास दो पेयर ऑफ एकदम प्योर वाइट विंग्स होते हैं, क्योंकि इसका नाम से ही पता चल जाता है, इनके वाइट फ्लाई बोलते हैं, मीन्स इसके पास वाइट विंग्स होते हैं और लंबे हाइंड विंग्स होते हैं इनके पास।
इसके सिम्टम ऑफ डैमेज देखते हैं। इसका जो निम्फ और एडल्ट होता है ये सेल के सैप को सक कर लेता है। कहाँ से करता है? Under surface of leaves, means leaf के निचले भाग से। और जब ये बहुत ज्यादा सीवियर इन्फेस्टेशन हो जाता है, मीन्स सीवियरली अटैक करता है, तो इसमें क्या देखने को मिलता है? प्रीमेच्योर डिफोलिएशन, मीन्स मेच्योरिटी से पहले ही पत्ते झड़ जाते हैं और सूटी मोल्ड का डेवलपमेंट हो जाता है। जितने भी बर्ड्स एंड बोल्स होते हैं वो भी शेड ऑफ हो जाते हैं और जो बोल होती है वो भी ओपन बहुत पुअर कंडीशन में होती है। देन इनका जो एक और बहुत इंपॉर्टेंट डैमेज है, ये क्या करते हैं, लीफ कर्ल वायरस को ट्रांसमिट करते हैं, उनके वेक्टर होते हैं जो कि बहुत ज्यादा डैमेज पहुंचाता है कॉटन को। और ये जो इंसेक्ट है ये हाईली पॉलीफेगस है, मीन्स ये बहुत सारे क्रॉप्स में, प्लांट्स में ये अटैक करता है। अब देखते हैं इसे मैनेज कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम वाइट फ्लाई टॉलरेंट वैरायटीज लगा सकते हैं, जैसे कि L K eight sixty one, Amravati, Kanchan, Supriya, L P S one forty one. हम हंड्रेड के जी सीड्स को इमिडाक्लोप्रिड से ट्रीटमेंट कर सकते हैं या फिर थायामेथॉक्सन भी यूज कर सकते हैं। हमें और क्या करना चाहिए मैनेज करने के लिए, टाइमली सो करना चाहिए और रिकमेंडेड स्पेसिंग को फॉलो करना चाहिए और वाइडर स्पेसिंग रखना चाहिए ताकि जो अटैक है वो ना हो पाए वाइट फ्लाई का, और लेट सोइंग को अवॉइड करना चाहिए। और हमें अल्टरनेटिव होस्ट जो है वाइट फ्लाई के, जैसे कि ब्रिंजल, ओकरा, टमाटो, टोबैको, ये सबको भी अवॉइड करना चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट पेस्ट है डस्की कॉटन बग। इसका साइंटिफिक नेम है ऑक्सीकैरेनस हाइलीपेनिस और इसका फैमिली है लाइगिडी, ऑर्डर है हेमिप्टेरा। इसका सिम्टम ऑफ डैमेज देखते हैं। ये एक माइनर सा पेस्ट है तो इसका डैमेज और मैनेजमेंट देखना ही काफी होगा। तो इसका सिम्टम ऑफ डैमेज में क्या करता है, ये बग है तो ये सारे सेल सबको सक कर लेता है डेवलपिंग सीड से और बॉल्स को ओपन कर देता है और लिंट में ब्लैकिश कलर का रंग हो जाता है, ब्लैकिश हो जाता है जो इसका लिंट होता है वो। और ये क्या करता है, सीड को डिस्कलर्ड कर देता है और सिकुड़ सिकुड़ जाते हैं, जो सीड बीज होते हैं वो श्रंक हो जाते हैं, सिकुड़ से जाते हैं। इनका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं हम, फॉस्फामाइडन को यूज करके, स्प्रे करके मैनेज कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट है रेड कॉटन बग। इसका साइंटिफिक नेम है डाइसेडेकस सिंगुलेटस, फैमिली है पायरोकॉरिडी, ऑर्डर है हेमिप्टेरा। इसके सिम्टम्स देखते हैं। ये रेड कलर का होता है इसलिए लिंट को भी रेड स्टेन कर देता है और बॉल्स को सड़ा देता है, रॉट कर देता है। और अंदर की जो इनर बॉल होती है उस पे वॉट लाइक ग्रोथ हो जाते हैं, वाटर सोक्ड लाइक अपीयरेंस दिखते हैं जो इनके यंग बॉल होते हैं उस पे, और वो कभी कभी डार्क ब्राउन में भी टर्न हो जाते हैं। और एक बैक्टीरिया होता है नेमेटोस्पोरेंजियो गॉसिपी, ये क्या करता है, ये इनका वेक्टर के थ्रू ये इंजुरी में एंटर करता है और फाइबर को स्टेन करता है। ये याद रखेंगे कि रेड कलर का फाइबर किस वजह से होता है, ये बैक्टीरिया की वजह से होता है, नेमेटोस्पोरो गॉसिपाई। इनका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं, फील्ड को प्लो करना चाहिए बराबर तरीके से ताकि एग्स जो है वो ऊपर आ जाए, उन्हें हम अलग कर पाए, एलिमिनेट कर पाए, और फॉस्फामाइडन का स्प्रे करके हम इन्हें मैनेज कर सकते हैं। हमारा लास्ट पेस्ट है कॉटन का लीफ रोलर। इसका साइंटिफिक नेम है साइलेप्टा डेरोगाटा, फैमिली है पायरोसुटिडी और ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। इसका सिम्टम ऑफ डैमेज देखते हैं। ये क्या करता है, लीव्स को रोल कर देता है और लीव्स रोल होने के बाद ट्रम्पेट, जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है ना ट्रम्पेट, उसकी तरह ऐसे दिखने लग जाते हैं और ये थ्रेड से, सिल्कन थ्रेड से बांध देता है आपस में लीव्स को। और इनका जो मार्जिनल पोर्शन होता है लीफ का वो ये फीड कर देता है और प्लांट्स जो होते हैं वो जब सीवियर अटैक होता है तो डिफोलिएट भी हो जाते हैं, झड़ भी जाते हैं। इनका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं, सारे डिस्ट्रक्टेड जितना भी अफेक्टेड प्लांट पार्ट्स हैं जो झड़ चुके हैं उनको हम कलेक्ट करके डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, हैंड पिकिंग कर सकते हैं कैटरपिलर्स की और स्प्रे कर सकते हैं क्लोरपायरिफॉस या फिर ड्राई क्लोरोफॉस का। अब हम लास्ट में देखेंगे आईपीएम मॉड्यूल फॉर कॉटन। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, कॉटन के जो पेस्ट हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी और साथ में एक फार्मर के लिए भी, क्योंकि उनको बहुत प्रॉब्लम होती है कॉटन के फील्ड में इंसेक्ट की वजह से। तो फर्स्ट इनका आईपीएम मॉड्यूल देखते हैं। अब इसमें ये जो टेबल है इस पे दिया हुआ है पेस्ट और उनका ETL, economic threshold level, means कौन से लेवल पे आने के बाद, कौन से स्टेज में आने के बाद हमें मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। जितने भी लीफ हॉपर्स हैं उनका है वन से टू लार्वे पर लीफ दिखेंगे तो हमें उसे मैनेज कर लेना चाहिए। वाइट फ्लाइज का है पाँच से दस दिखेंगे एडल्ट के लिए पर लीफ पे और बीस निम्फ दिखेंगे अगर पर लीफ पे। तो बोल वॉर्म्स का क्या है, टेन परसेंट शूट या फिर बोल डैमेज होंगे तो हमें मैनेज करना पड़ेगा। स्टेम वीविल का दस परसेंट अगर हमें इन्फेस्टेड प्लांट नजर आएंगे तो हमें मैनेज करना पड़ेगा। और स्पोडोप्टेरस का क्या है, अगर हमें आठ लगभग एट एग के मासेस दिखेंगे पर हंड्रेड मीटर के रो में तो हमें समझ आ जाएगा कि हमें मैनेज करने का टाइम आ गया है। नेक्स्ट क्या कर सकते हैं, लाइट ट्रैप्स यूज करना है हमें जितने भी हॉपर्स, स्पोडोप्टेरा और बोलवॉर्म्स हैं उनके लिए। फेरोमोन ट्रैप ये याद रखेंगे हमेशा मेल मोथ्स को मॉनिटर और डिस्ट्रॉय करने के काम आते हैं। और हम इसे नेचुरल एनिमीज का यूज कर सकते हैं जैसे कि क्राइसोपेराला कैर्निया और ट्राइकोग्रामा स्पीशीज। और हमारा बीटी कॉटन जो बायोलॉजिकल कंट्रोल है, जो बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन से बनाया गया, वो तो बहुत ज़रूरी है ही। So this is all about today's video.
आज हमने कॉटन के major and minor insect pest के बारे में पढ़ा, जिसमें से बोलवर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। उसमें हमने बीटी कॉटन के बारे में पढ़ा और सारे इंसेक्ट का हमने साइंटिफिक नेम, फैमिली, ऑर्डर, उनका बायोनॉमिक्स, आइडेंटिफिकेशन, अल्टरनेट होस्ट, वो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, उनका सिम्टम ऑफ डैमेज, जो मेन मेन कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम थे वो भी पढ़े हम लोगों ने अच्छे से, और साथ में हमने मैनेजमेंट देखा। सो थैंक यू। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो do like, comment and share. आगे आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट करके ज़रूर सजेस्ट करें। Thank you.